सियासत में रंगे सियारों की भी कोई कमी नहीं, कुछ दूर से पहचान भी लिए जाते हैं, पर उनकी सियासी महत्ता इससे कम नहीं हो जाती। असदुद्दीन ओवैसी की aimim पार्टी को भले ही भाजपा की बी टीम कह लें, पर ये खेल बिगाड़ने का मादा तो रखती ही है। ओवैसी ने अपना दल कमेरावादी की पल्लवी पटेल के साथ मिलकर यूपी में तीसरे मोर्चे का गठन किया है, जिसे वो पीडीएम का नाम दे रहे हैं। पीडीएम यानी पिछड़ा, दलित और मुसलमान, जबकि सपा सुप्रीमो अखिलेश यादव ने इससे कहीं पहले पीडीए का नारा बुलंद कर दिया था। पीडीए यानी पिछड़ा, दलित और अल्पसंख्यक। इस पर ओवैसी ने चुटकी लेते हुए कहा था, क्या पता ये अल्पसंख्यक ना होकर अगड़ा हो, सो हमने सीधे इसे मुसलमान से जोड़ दिया है। ओवैसी मैच फिक्सिंग का गेम खेलने यूपी में पहली बार 2017 विधानसभा चुनाव में आए, जब उन्होंने अपने 38 उम्मीदवार मैदान में उतारे। इत्तेफाक देखिए कि इनमें से 37 उम्मीदवारों की जमानत जब्त हो गई, पर फिर भी ओवैसी मुसलमानों के 2 लाख वोट सपा के खाते से काटने में कामयाब रहे। इसके बाद आया 2022 का विधानसभा चुनाव, जिसमें ओवैसी ने पंचानवे उम्मीदवार मैदान में उतारे, जिनमें से उनचास की जमानत जब्त हो गई और वे वोट ले आए 4 लाख से ज्यादा और सपा के कई उम्मीदवार बेहद मामूली अंतर से चुनाव हार गए। यूपी में तकरीबन 19% मुस्लिम वोटर हैं और यहाँ की 80 लोकसभा सीटों में से 65 सीटें वैसी हैं जहां 20 से 30% मुस्लिम वोटर हैं। वहीं रामपुर, संभल जैसी लोकसभा सीटों पर तो 49% मुस्लिम वोटर हैं। चूंकि ओवैसी को मुस्लिम वोट काटकर अपरोक्ष तौर पर भाजपा को ही फायदा पहुंचाना है, सो उन्होंने यूपी के पहले चरण की 8 सीटें छोड़ दी हैं और अब वे संभल, मुरादाबाद, आजमगढ़, बहराइच, फिरोजाबाद, बलरामपुर, कुशीनगर जैसी सीटों पर अपने मुस्लिम उम्मीदवार उतारने की तैयारी कर रहे हैं। इससे इंडिया गठबंधन के समक्ष एक महती चुनौती पेश हो रही है। सनद रहे कि इस बार सपा ने यूपी में अपने 46 घोषित उम्मीदवारों में से मात्र 3 मुस्लिम प्रत्याशियों को ही मैदान में उतारा है। सो ओवैसी सीधे अखिलेश से पूछ रहे हैं कि क्या सपा ने मुसलमानों को केवल दरी बिछाने के लिए ही पार्टी में रखा है।
हमारे वीडियोस को देखने के बाद लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।